Hello friends, welcome to my study sheet channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams related TGT, PGT, KVS, NVS, LT से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 32 है। एंड दोस्तों, यदि आप सिलेबस के अनुसार इन सभी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अनुसार पड़े हुए हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला के तरफ। पहला क्वेश्चन है, योग चित्त वृत्ति च निरोध परिभाषा दी है, किसने दी है? इसका सही ऑप्शन है option number B, Patanjali. Patanjali ji ने कहा है कि योग चित्त वृत्ति च निरोध, यानी चित्त की वृत्तियों को रोकने या मन के आवेगों को नियंत्रित करना वे योग है। चित्त की वृत्तियों को रोकने या मन के आवेगों को नियंत्रित करना ही योग है। यह परिभाषा योग सूत्र के रचनाकार महर्षि पतंजलि ने दिया है। योग सूत्र को किसने लिखा है? महर्षि पतंजलि ने। पतंजलि के अनुसार कि चित्त की वृत्तियों को चंचल होने से रोकना ही योग है। महर्षि वेदव्यास के अनुसार योग समाधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि योग की यह परिभाषा किसने दी है कि मन के आवेगों को नियंत्रित करना योग है? तो इसको किसने दिया है? अभी तुरंत बताई हूं, महर्षि पतंजलि ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया? तो पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया 21 जून 2015 को। Option number A correct answer. Next question है, त्राटक होता है कपालभाति के लिए, एकाग्रता के लिए, प्राणायाम के लिए, ऊर्जा के लिए। तो दोस्तों देखे होंगे त्राटक अक्सर ये एकाग्रता के लिए होता है, किसी वस्तु पर लगातार ध्यान केंद्रित करना, एक टक देखते रहना, वो आपका होता है त्राटक। अपनी दृष्टि को बांधे रखना, किसी विशेष वस्तु पर अपनी दृष्टि केंद्रित रखना, बनाए रखना त्राटक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंध है, जालंधर बंध, उड्डियान बंध, मूल बंध, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इसमें तीनों के तीनों बंध हैं, इसलिए option number D correct answer, उपयुक्त सभी। दोस्तों बंध का अर्थ है रोकना या कसना या बांधना या ताला लगाना। यदि हम योग में बंध की बात करें तो यह शरीर के कुछ हिस्सों में ऊर्जा प्रवाह को रोककर उसे अन्य अंगों में प्रवाहित या संचित करने का कार्य करता है। सही मायनों में यह ऊर्जा के वितरण का कार्य करता है। बंध चार प्रकार के होते हैं, जालंधर बंध, उड्डियान बंध, मूल बंध, महाबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालिश का शरीर पर प्रभाव पड़ता है, किस पे किस पे पड़ता है? त्वचा पर, तंत्र पर, रक्त परिसंचरण पर, उपयुक्त सभी। तो त्वचा पर भी पड़ता है एंड तंत्र पर भी पड़ता है, रक्त परिसंचरण तंत्र पर भी पड़ता है। तो उपयुक्त सभी option number D correct answer हो जाएगा। मालिश से दोस्तों, मालिश के दौरान मस्तिष्क के एंडोर्फिन नामक रसायन स्रावित होता है, जो शरीर एवं मस्तिष्क को एक अत्यंत सुखकारी अनुभव प्रदान करता है। शरीर में मालिश के प्रभाव त्वचा, रक्त परिसंचरण तंत्र, मांसपेशियों, तंत्रिका तंत्र, श्वसन तंत्र सभी विभिन्न भागों पर पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब मांसपेशी कमजोर, छोटी और शक्ति में कम हो जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? जैसा कि आप सबको पता होगा, इसे एट्रोफी कहते हैं। Option number B correct answer. यानी दोस्तों नियमित व्यायाम के कारण मांसपेशियों में अगर वृद्धि हो जाए या वो मजबूत हो तो उसको हाइपरट्रॉफी कहते हैं। यदि कमजोर, छोटी, जब मांसपेशी कमजोर, छोटी, शक्ति में कम हो जाए तो उसको एट्रोफी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब नियमित व्यायाम में मांसपेशियों में वृद्धि होती है तो उसे हम क्या कहते हैं? हाइपरट्रॉफी। ठीक है, option number A correct answer. Next question है कि नियमित व्यायाम और प्रशिक्षण कंकाल की मांसपेशियों के आकार और मात्रा को बढ़ाता है, इस घटना को क्या कहा जाता है? दोस्तों जहां भी मांसपेशियों के आकार और घट उसकी मात्रा को बढ़ाने की बात आएगी वहां पे मांसपेशी अतिवृद्धि या मांसपेशी हाइपरट्रॉफी होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हाइपरट्रॉफी दिया नहीं है, तो यहाँ पे हिंदी में दिया है ऑप्शन नंबर बी मांसपेशी अतिवृद्धि। ठीक है, तो पेशी में आकार और मात्रा को बढ़ना नियमित प्रशिक्षण से या व्यायाम से, तो मांसपेशी अतिवृद्धि या मस्कुलर हाइपरट्रॉफी बोला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लंबी अवधि के प्रतिरोधात्मक व्यायामों के कारण खिलाड़ियों में पेशीय मांस बढ़ जाता है। यहाँ भी पेशीय मांस को बढ़ने की बात कही है तो वो माना जाता है, क्या माना जाता है? पेशी मांस बढ़ जा रहा है तो हाइपरट्रॉफी होगा, तो option number D correct answer, पेशी हाइपरट्रॉफी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिशील शक्ति के भाग हैं। तो गतिशील शक्ति के तीन भाग होते हैं, अधिकतम शक्ति, विस्फोटक शक्ति, शक्ति सहनशीलता। कौन कौन से भाग होते हैं? अधिकतम शक्ति, विस्फोटक शक्ति, शक्ति सहनशीलता, यानी maximum strength, explosive strength, strength endurance. Option number D यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ए, बी और डी। ये गतिशील यानी डायनामिक स्ट्रेंथ आइसोटोनिक स्ट्रेंथ के भाग हैं, जबकि आइसोमेट्रिक शक्ति गतिशील शक्ति का भाग नहीं है, ये स्थिर शक्ति का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शक्ति प्रशिक्षण की वह प्रकार जिसमें संकुचन के दौरान मांसपेशी की लंबाई छोटी होती है जानी जाती है। तो इसमें से क्या जाना जाएगा दोस्तों? इसमें ऑप्शन दिया है आइसोकाइनेटिक, आइसोटोनिक, आइसोसिंथेटिक, आइसोमेट्रिक। तो दोस्तों जिसमें मांसपेशियां छोटी और बड़ी होती हैं उसमें आपका आइसोटोनिक होता है। आइसोटोनिक संकुचन शक्ति प्रशिक्षण स्ट्रेंथ training की वह विधि है जिसमें मांसपेशियों की लंबाई परिवर्तित होती है। यह मुख्यतः दो प्रकार का होता है, concentric and eccentric contraction. Concentric में मांसपेशियों की लंबाई घटती है, जबकि इसेंट्रिक कंट्रक्शन में मांसपेशियों की लंबाई बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संकुचन में मांसपेशियों की लंबाई परिवर्तित होती है। तो मांसपेशियों की लंबाई परिवर्तित किस में होती है? आइसोटोनिक में। दोस्तों तीन प्रकार की शक्ति को विकसित करने की विधियां होती हैं, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। आइसोमेट्रिक यानी कि आइसोधर्मेट्रिक यानी सेम लंबाई, उसमें लंबाई परिवर्तित नहीं होती है, गति होती हुई दिखाई नहीं देती है। और जबकि आइसोटोनिक मतलब आइसो प्लस टोनिक यानी सेम तनाव, इसमें तनाव सेम बना रहता है, लंबाई मांसपेशियों की घटती बढ़ती है। एंड जो आइसोकाइनेटिक होता है वो अक्सर उपकरणों द्वारा पानी वाले खेलों में ज़्यादा होता है। और आइसोकाइनेटिक यानी काइनेटिक मतलब गति होता है, आइसो मतलब सेम यानी सेम गति। तो आइसोटोन आइसोमेट्रिक सेम लंबाई, आइसोटोनिक सेम तनाव, आइसोकाइनेटिक सेम गति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशी संकुचन में जब मांसपेशी छोटी हो जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? देखो दोस्तों, गतिशील शक्ति जो आपका आइसोटोनिक होता है उसमें मांसपेशियां की आकार छोटी बड़ी होती है, दो प्रकार की होती है, इंसेंट्रिक, कंसेंट्रिक। कंसेंट्रिक में छोटी होती है, इंसेंट्रिक में बड़ी होती है। जैसे आप डंबल लेते हैं, डंबल में का अभ्यास कर रहे हैं, डंबल को अपनी तरफ ऊपर की तरफ उठा रहे हैं तो उसमें मांसपेशी छोटी हो रही है, तो कंसेंट्रिक आइसोटोनिक कंट्रैक्शन हुआ। एंड जब आप उसको वापस से वापस ला रहे हैं तो उसमें इंसेंट्रिक कंट्रैक्शन हो रहा है। तो यहाँ पे पूछा है मांसपेशी संकुचन में जब मांसपेशी छोटी हो जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कंसेंट्रिक बोलते हैं। Option number B correct answer. Next question है, किस प्रकार के खिंचाव में मांसपेशी की लंबाई कम हो जाती है? तो कम किस में हो जाती है अभी मैं तुरंत बताई हूँ, तो कंसेंट्रिक खिंचाव में, option number D correct answer. Next question है कि गति मांसपेशी संकुचन का स्लाइडिंग फिलामेंट सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? Pythagoras, Darwin, Newton, Huxley. तो option number D correct answer, Huxley ने इस सिद्धांत को दिया था। मांसपेशी संकुचन का स्लाइडिंग फिलामेंट सिद्धांत 11 मई उन्नीस सौ चौवन को एंड्रयू हक्सले एवं डॉक्टर रॉल्फ निडरगर के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्री स्टाइल तैराकी के दौरान बाहु प्रहार यानी आर्म स्ट्रोक संकुचन एक उदाहरण है किसका? आइसोकाइनेटिक, आइसोमेट्रिक, उत्केंद्री, संकेंद्री, किसका उदाहरण है? तो यह है उदाहरण आपका आइसोकाइनेटिक का। आइसोकाइनेटिक दोस्तों समगतिक व्यायामों के द्वारा एक विशेष प्रकार का पेशी संकुचन होता है जिसमें जिसका प्रयोग सामान्य रूप से खेलों में नहीं किया जाता है। इसका इस प्रकार के व्यायामों का प्रयोग केवल जल क्रीड़ा यानी जल वाले खेलों में ज्यादा किया जाता है, जैसे कि रोइंग यानी कि नाव खेलना, तैरना यानी कि स्विमिंग। इस प्रकार के व्यायाम खेलों में, पानी वाले खेलों में इसका ज़्यादा उपयोग होता है, उपकरणों द्वारा किया जाता है। फ्री स्टाइल तैराकी के दौरान बाहों को से धकेलना, बाहों प्रहार, आर्म स्ट्रोक, इस प्रकार के संकुचन का एक उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे मांसपेशियों की अधिकतम ताकत लगाते हुए शरीर के अंगों को तेजी से हिलाने की क्षमता के रूप में परिभाषित किया गया है? अधिकतम ताकत लगाते हुए शरीर के अंगों को तेजी से हिलाने की क्षमता को परिभाषित किया गया है शक्ति के रूप में। ठीक है, option number C correct answer. दोस्तों प्रतिरोध का सामना करने की मांसपेशियों की योग्यता को शक्ति कहा जाता है। शक्ति के विकास की प्रमुख तीन विधियां होती हैं, आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित व्यायामों में से कौन सा एक विशेष उपकरण के साथ किया जाता है जो एक गतिविधि को विभिन्न प्रतिरोध प्रदान करता है ताकि चाहे कितना भी जोर लगाया जाए गतिविधि एक स्थिर गति से होता है? इसका सही ऑप्शन है आइसोकाइनेटिक। आइसोकाइनेटिक व्यायाम एक विशेष उपकरण के साथ किया जाता है जो एक गतिविधि को विभिन्न प्रतिरोध प्रदान करता है ताकि चाहे जितना भी जोर लगाया जाए गतिविधि एक स्थिर गति से होता रहता है। आइसोकाइनेटिक व्यायामों का प्रयोग प्राय जल क्रीड़ा में किया जाता है, जैसे रोइंग, स्विमिंग आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रणालियों में से कौन सा आपके शरीर से शराब जैसी अपशिष्ट उत्पादों के प्रक्रमण और निकालने के लिए जिम्मेदार होता है? तो आप सबको पता है उत्सर्जन तंत्र ऐसा काम करता है। Option number A correct answer. Next question है, सभी चलने और दौड़ने की घटनाओं में त्वरण और किसके बीच सीधा संबंध होता है? जितनी भी दौड़ने और चलने की घटनाएं हैं उसमें त्वरण और शरीर के कोण का सीधा संबंध होता है। तो option number B correct answer, क्योंकि चलने और दौड़ने पर जमीन पर एड़ी का सपोर्टिंग फेज और नॉन सपोर्टिंग फेज काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आइसोटोनिक व्यायाम का संबंध है किससे है बेटा? लचीलापन से, कि दमखम से, कि शक्ति से, कि गति से? तो जैसा कि आप सबको पता है शक्ति को विकसित करने की तीन प्रमुख विधियां होती हैं, आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक। तो यहाँ option number C correct answer शक्ति हो जाएगा। आइसोटोनिक व्यायाम जिनमें मांसपेशियों द्वारा क्रिया की जाती है, आइसोटोनिक व्यायामों में मांसपेशियों में तनाव पैदा होता है, तनाव के साथ साथ लंबाई ही परिवर्तित होती है। शक्ति प्राप्त करने के लिए यह सर्वोच्च माना जाता है। इसमें एक स्थान पर दौड़ना, कूदना, भार उठाना, उठाने के साथ व्यायाम करना आदि, यानी आइसोटोनिक व्यायाम का संबंध शक्ति से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई भी व्यायाम जिसमें वजन उठाना और नीचा करना या जोड़ों को खेलना और बंद करना, जोड़ों को खोलना और बंद करना, जैसे कि प्रेसिंग या स्क्वाटिंग शामिल है, उन्हें क्या कहा जाता है? तो दोस्तों वजन उठाना, नीचा करना, आप पेशी छोटी बड़ी हो रही है तो इसमें कौन सा व्यायाम होगा? तो option number C correct answer isotonic प्रतिरोधक व्यायाम। कोई व्यायाम वजन उठाना हो, चाहे नीचे करना हो, जोड़ों को खोलना हो, बंद करना हो, प्रेसिंग हो, स्क्वेटिंग हो, और इसमें आइसोटोनिक प्रतिरोधक व्यायाम कहा जाता है। और इसमें गतियां प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देती हैं। आइसोटोनिक में तनाव बना रहता है, लंबाई में वृद्धि और छोटी बड़ी होती रहती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आइसो समपरासारी संकुचन को यानी कि आइसोटोनिक संकुचन को भी कहा जाता जा सकता है। क्या कहा जा सकता है? आइसोटोनिक को गतिशील शक्ति ही बोला जाता है दोस्तों, इसलिए यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगा गतिक संकुचन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति के विकास की विधियां हैं, कौन कौन सी विधियां हैं? आइसोमेट्रिक व्यायाम, आइसोटोनिक व्यायाम, उपयुक्त दोनों, कोई नहीं। तो दोस्तों जैसा कि मैं बताई अभी कि शक्ति के विकास की तीन प्रमुख विधियां हैं, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि कोई मांसपेशी संकुचित हो परंतु उसमें कोई गति न हो तो यह संकुचन विधि कहलाती है। तो यह संकुचन विधि क्या कहलाती है? Option number A correct answer isometric. इसमें कोई गति नहीं दिखाई देती है, मांसपेशियों की लंबाई परिवर्तित नहीं होती है, सेम लंबाई होती है, जैसे कि दीवार को धक्का मारना। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं डेली बेसिस पे आपके लिए वीडियोज बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नेक्स्ट टाइम नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।